आपने क्वेश्चन को रीड कर लिया होगा। इस क्वेश्चन को लोग एलिगेशन से ईजिली सॉल्व कर लेते हैं, पर इसको सॉल्व करने का एक और तरीका होता है जो कि एलिगेशन से ही निकल कर आता है। तो आइए क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक आदमी 80 किलोमीटर के distance को 5 आवर्स में कवर करता है, जिसमें उसने कुछ distance को 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और कुछ distance को उसने 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर किया है। इसको सॉल्व करने के लिए ज़्यादा वाली स्पीड से दिए गए टाइम में ट्रैवल करना होता है। हमें दिए गए टाइम में ट्रैवल करने से, जैसे कि यहाँ पे स्पीड जो मैक्सिमम स्पीड है वो 20 किलोमीटर पर आवर है और जो गिवन टाइम है वो 5 आवर्स है। तो जब हम लोग 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 5 आवर्स तक ट्रैवल करेंगे तो हम 100 किलोमीटर ट्रैवल कर जाएंगे, जबकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि उसने सिर्फ 80 किलोमीटर ही ट्रैवल किया है, यानी कि उसने जो distance कम ट्रैवल किया है वो इसलिए ट्रैवल किया है क्योंकि उसने 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी ट्रैवल किया है। तो जब हम इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखते हैं तो हम 20 किलोमीटर जो है वो कम ट्रैवल कर रहे हैं। वो 20 किलोमीटर इसलिए ट्रैवल कम कर रहे हैं क्योंकि हमने जो स्पीड में हमारा जो डिक्रीमेंट हो रहा है, जो स्पीड कम हो रही है वो हमारी 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से डिक्रीज़ हो रहा है हमारी स्पीड में। तो हमें जब निकालना होगा कि हम लेस स्पीड से कितना ट्रैवल किए हैं, तो हमें जो distance है, जो डिफरेंस आ रहा है distance का और जो डिफरेंस आ रहा है स्पीड का, जब हम उन्हें डिवाइड कर देते हैं तो हमें टाइम मिलता है। और ये टाइम वो टाइम होता है जिसमें जो कि ट्रैवल किया गया होता है लेस स्पीड से। तो जब हम लोग 20 को 10 से डिवाइड करते हैं तो हमें मिलेगा 2, यानी कि ये वो टाइम है जिस, जिस टाइम में 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल किया गया, यानी कि उसने 20 किलोमीटर जो है वो 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर की है, जबकि जो 60 किलोमीटर है वो हमारा 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर की है। तो आपके लिए एक होमवर्क भी है, ये सॉल्व कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Thank you.